Welcome to ROSHI HAYAT kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भिंडी की एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। हम बनाएंगे Achari Bhindi और अचार का नाम लेते ही तो सबके मुंह में पानी आ जाता है। और जब बात होती है Achari Bhindi की तो इसके टेस्ट का तो क्या कहना, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, बहुत ही माउथ वाटरिंग रेसिपी है। तो चलिए बिना देरी के इस Achari Bhindi को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो Achari Bhindi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गैस पर पैन रख दिया है और उसमें मैंने डाला है चार बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है, क्योंकि हम Achari Bhindi बना रहे हैं और अचार में सरसों के तेल का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है। लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है। लेकिन आप इसमें सरसों का तेल डालेंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। इसको हमने बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है तेल को और उसके बाद में इसको थोड़ा सा इसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा कम कर दिया है। और अब इसमें मैं डालूँगी तीन सौ ग्राम मैंने यहाँ पर भिंडी ली है। भिंडी को बहुत अच्छे से मैंने वॉश करने के बाद में एकदम से ड्राई कर लिया है। भिंडी का यहाँ पर सूखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर गीली भिंडियों को हमने ऑयल के अंदर डाल दिया फ्राई करने से के लिए तो ये एकदम से इसमें से छींटे सी उड़ती हैं। तो इसके लिए इसको बहुत ही अच्छे से ड्राई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसको अब हम फ्लेम रखेंगे मीडियम टू हाई के बीच में और इसे हम कर लेंगे फ्राई। तकरीबन दो मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे और इसके साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डालेंगे हम। नींबू का रस डालने से ये होता है कि भिंडी जो होती है वो स्टिकी नहीं होती है और बहुत ही अच्छी खिली खिली भिंडी बनके हमारी तैयार होती है। और अब इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए तकरीबन तीन मिनट तक हमें इसको फ्राई करना है और हमें भिंडियों को इतना फ्राई करना है कि ये इसके ऊपर जो है थोड़ी सी ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा इसके ऊपर कलर सा आ जाए और थोड़ी सी क्रिस्पी सी हो जाए। बस अब तीन मिनट के बाद में हम भिंडियों को निकाल लेंगे और जो बाकी का ऑयल जो बच गया है ना उसमें अब हम भिंडी की ग्रेवी बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम तड़का लगाएंगे, जिसमें मैंने लिया है यहाँ पर लाल मिर्च ले ली है मैंने यहाँ पर तकरीबन दो लाल मिर्च ली है और सरसों के दाने लिए हैं, राई आधा छोटा चम्मच, ज़ीरा लिया है एक छोटा चम्मच, सौंफ ली है मैंने आधा छोटा चम्मच, कलौंजी ली है आधा छोटा चम्मच, साबुत धनिया लिया है यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच और हींग लेंगे हम सिर्फ एक पिंच यानी एक चुटकी हींग लेंगे, क्योंकि हम Achari Bhindi बना रहे हैं तो अचार में तो ये सारे मसाले पड़ते ही हैं। अब मीडियम फ्लेम पे इन सब सारे मसालों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें इस मसालों को इतना फ्राई करना है कि हमने जो ज़ीरा वगैरह डाला है वो अच्छे से क्रैकल होने लगे। और देखिए सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब इसके साथ मैं डाल दूँगी इसमें दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली है, जिसको इस तरह मैंने स्लाइसेस में बिल्कुल बारीक बारीक सा कट कर लिया है। अब इसको भी हम फ्राई कर लेंगे।
देखिए, प्याज को हमें इतना फ्राई करना है कि इसमें से इसकी जितनी भी रॉ स्मेल होती है ना, वो सारी ख़त्म हो जानी चाहिए, लेकिन इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। अगर इसका कलर चेंज हो गया तो भिंडी का जो कलर है वो अच्छा नहीं आएगा। तो इसके लिए इसको बस थोड़ा सा हमें सॉफ्ट कर लेना है। सिर्फ एक से दो मिनट के लिए हम इसे ऐसे फ्राई करेंगे। और अब इसके साथ ही डाल देंगे हम इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डालूंगी मैं एक छोटा चम्मच। इसके डालने से बहुत ही ज़बरदस्त Achari Bhindi के अंदर हमारी खुशबू बहुत अच्छी आती है। और इसको भी हम फ्राई कर लेंगे तकरीबन एक मिनट के लिए, या आप इसको इतना फ्राई कर लीजिए कि जो लहसुन की जो रॉ स्मेल होती है वो सारी ख़त्म हो जानी चाहिए और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ जानी चाहिए। तो देखिए, इसको इस तरह से लगातार चलाते हुए हम फ्राई कर लेंगे। और ये आप देख रहे हैं लहसुन अदरक इसमें अच्छे से फ्राई हो गया है, ऑयल जो है वो सेपरेट हो गया है। अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे इसमें, मैं टमाटर डालूंगी। मैं इसमें मैंने इसमें यहाँ पर बारीक कट कर लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर की प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं या टमाटर को ग्रेट करके भी आप डाल सकते हैं। फाइनली हमें टमाटरों को अच्छे से गला लेना है। और अब इसके साथ डाल देंगे हम कुछ पाउडर मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने लिया है धनिया पाउडर लिया है एक छोटा चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर लेंगे हम आधा छोटा चम्मच, ज़ीरा पाउडर लेंगे आधा छोटा चम्मच, चाट मसाला लेंगे आधा छोटा चम्मच, गरम मसाला पाउडर लेंगे आधा छोटा चम्मच, हल्दी पाउडर लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच और नमक हम लेंगे एक छोटा चम्मच। नमक और मिर्च आप यहाँ पर अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। और इन सारे मसालों को हम डाल देंगे टमाटर और प्याज के लिए साथ में और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्लेम अब हम रखेंगे मीडियम टू लो के बीच में, क्योंकि हमें मसालों को बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है। इतना फ्राई करना है कि इसमें से ऑयल सेपरेट हो जाए और जो टमाटर हमने डाले ना वो थोड़े मैशी से हो जाएं। इसके लिए हम इसको कवर करके रख देंगे। मीडियम फ्लेम पे रखेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के अंदर ही मसाला हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगा और टमाटर भी एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ये देखिए, ये आप देख रहे हैं इसमें ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है और जो आपको टमाटर नज़र आ रहे हैं ये बिल्कुल मैशी से हो गए हैं। बस इसको हल्का से इस तरह से स्पैचुला से आप इस तरह से कर लीजिए तो ये बिल्कुल मैशी हो जाएंगे। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने bhindi fry करके रखी थी ना, वो भिंडियों को हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे कर लेंगे मिक्स। ये देखिए सारे मसाले में भिंडी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें मैं डाल दूँगी दो मैंने हरी मिर्च ली हैं जिसको मैंने इस तरह से स्लिट कर लिया है। आप चाहें तो इसको बारीक भी काट सकते हैं, लेकिन इस तरह डालने से Achari Bhindi बहुत ही अच्छी लगती है देखने में। और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। और फ्लेम हमने रखी है बिल्कुल मीडियम टू लो के बीच में रखी है।
और ये देखिए सारी चीज़ अच्छे से मिक्स हो गई। अब इसको हम कवर करके रख देंगे। हमें इसको रख देना है तो इतना रखेंगे हम कि जिससे जो भिंडी हमारी है ना वो अच्छे से गल जाए, जिसमें तकरीबन चार से पाँच मिनट का वक्त लगेगा। तो पाँच मिनट के लिए हम इसको इसी तरह से कवर करके रख देते हैं। और पाँच मिनट के बाद में मैंने इसको लिड हटा के देखी और ये देखिए, ये सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं भिंडी के अंदर। भिंडी भी हमारी सॉफ्ट हो गई है बिल्कुल। लेकिन अगर आपको लगे इस स्टेज पर कि भिंडी थोड़ी सी टाइट है, ये गली नहीं है, तो आप इसको दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से और रख सकते हैं। तो बिल्कुल भिंडी जो है बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ ये कितनी ज़बरदस्त भिंडी बन के चुकी है ये, एकदम मैशी मैशी सी मसाले के साथ में। और ये Achari Bhindi बहुत ही ज़बरदस्त बनी है, बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये भिंडी बन के हमारी तैयार हो गई है। अब हम करेंगे फ्लेम को ऑफ और इसको करेंगे प्लेटिंग करेंगे इसकी अब हम। तो ये देखिए ये भिंडियों को मैंने निकाल लिया है। आप देख रहे हैं देखने में कितनी ज़बरदस्त लग रही हैं ये। और आप इसको घर में सादी चपाती के साथ में, पूड़ी के साथ में, नान के साथ में, पराठे के साथ में, किसी के साथ में भी सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े की रखती है। और आपने देखा इसको बनाना कितना आसान है, ये झटपट से बन के यूँ ही तैयार हो जाती है और जितनी जल्दी बनती है ये खाने में उतनी ही टेस्टी है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, मुझे उम्मीद है कि ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। और आप इसको ब्रेकफास्ट में बनाइए, लंच में बनाइए या डिनर में बनाइए, हर एवरी टाइम ये बहुत अच्छी लगती है। ये लंच बॉक्स के लिए रेसिपी भी है, आप इसको अपने अपना ऑफिस के लिए भी पैक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। मेरी रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे जो थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ वाला रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इसके साथ ही ऑल के ऑप्शन पर भी क्लिक कीजिए। ऐसा करने से मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिलेगा और ये बिल्कुल फ्री है। मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर करें, दुआओं में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।